नमस्कार, स्वागत है आपका TNP NEWS में और मैं हूं आपके साथ स्मिता उपाध्याय। इस खास प्रोग्राम में हम राजनीति की एक और चटपटी खबर के साथ आपके सामने एक बार फिर हाजिर हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सपा मुखिया akhileshyadav शनिवार की शाम को लखनऊ के एक इफ्तार पार्टी में शामिल हुए, जिसके बाद से लोगों का कहना है कि उन्हें कुमार सानू का गुस्सा उस्सा छोड़ दिल ना मेरा तोड़ गाना याद आ रहा है। लोग कह रहे हैं कि अखिलेश अपनी राजनीति की साइकिल को पंचर होने से बचाने के लिए मुस्लिमों को रिझाने में लगे हुए हैं। तो आखिरकार ऐसा क्या हुआ कि मुस्लिमों के हमदर्द कहे जाने वाले अखिलेश को उन्हें रिझाने की जरूरत पड़ गई? तो चलिए हम आपको मुस्लिम नेताओं के उनको प्यारे दुलारे अखिलेश भैया से खफा होने की वजह बताते हैं। दरअसल यूपी विधानसभा से पहले अखिलेश ने बड़ी-बड़ी डींगे हाकी थी और मुस्लिमों को आस दे दी थी कि बीजेपी को यूपी से उखाड़कर इस बार वह भारी मतों से सत्ता में वापसी कर रहे हैं, लेकिन उनके सारे दावों पर पानी फिर गया और यूपी में एक बार फिर कमल खिला, जिसके बाद से ही मुस्लिम नेताओं ने अखिलेश के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। जी हां, सपा के तमाम मुस्लिम नेता उन पर आरोप लगा रहे हैं कि मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है और अखिलेश चुप्पी साधे हैं, और अगर वह कभी बोलते भी हैं तो वह बस सोशल मीडिया तक ही सीमित रहता है। वह घर बैठे बैठे महज ट्विटर की चिड़िया उड़ाया करते हैं। वहीं कुछ दिन पहले अखिलेश की इसी सुस्ती से तंग आकर सपा के बड़े नेता सलमान जावेद राइन ने भी इस्तीफा दे दिया था और अपने इस्तीफे में उन्होंने लिखा था कि मुसलमानों के ऊपर हो रहे जुल्म के खिलाफ यूपी से दिल्ली तक सत्ता की मलाई खा रहे सपा के पदाधिकारी मुंह पर टेप चिपका कर बैठ गए हैं। साथ ही सलमान ने अखिलेश को डरपोक करार देते हुए कहा था कि जो कायर नेता अपने विधायकों के लिए भी आवाज नहीं उठा सकता वह आम लोगों के लिए क्या आवाज उठाएगा। तो आखिरकार मुस्लिम नेताओं की आंखें खुल गईं और वह अपने अखिलेश भैया से मुंह फुलाकर बैठ गए। अरे ये तो अखिलेश भैया हमारे साथ भी खेला कर रहे हैं, केवल अपनी साइकिल को गति देने के लिए हमारा इस्तेमाल कर रहे हैं और हमारे मुद्दों पर तो उनको सांप सूंघ जाता है। लेकिन जैसे ही अखिलेश को मुस्लिम नेताओं की नाराजगी की भनक लगी, वह बिना देरी किए उन्हें लुभाने के लिए लखनऊ के ईदगाह पहुंच गए और अखिलेश जी अपना आलस त्याग कर कहीं गए और ढिंढोरा पीट कर सबको बताया नहीं, ऐसा कैसे संभव है? तो फिर क्या उन्होंने फौरन ट्विटर पर मुस्लिम नेताओं और पकवानों से घिरी हुई फोटो डाली और लिखा कि आज इफ्तार कार्यक्रम में उनके इस पोस्ट के बाद उनको लोग जमकर ट्रोल कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर मीम्स की बाढ़ आ गई है। हालांकि मुस्लिमों को लुभाने की अखिलेश की रणनीति कारगर होगी या फिर मुस्लिम अखिलेश की सियासी चालबाजी समझेंगे कि अखिलेश महज अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं। इन सारे सवालों के जवाब तो आने वाले वक्त में मिलेंगे। फिलहाल इस रोस्ट कार्यक्रम में आज बस इतना ही। मिलते हैं बहुत जल्द किसी और चटपटी खबर के साथ।